सोलन में HFCL उद्योग के पूरु कर्मचरियों ने श्रम अधिकारी कारेले का गेराब किया इस मौके पर श्रम अधिकारी और इंस्पेक्टर के खिलाब जमगर नारेवाजी भी की करमचारियों ने रोश प्रक्ट करते हुए कहा कि श्रम अधिकारी कारेले की कारे पर नालिपत सवाल उठाए और कहा कि अधिकारी द्वारा उनके अधिकारों का ख्याल नहीं रखा जा रहा है और कानून ताप पर रखकर उन्हें उद्वारा उन्हें उद्वारा उनके अधिकारों का ख्याल नहीं रहा है बिनन नोटिस के अधिकार निकाल दिया गया जिस पर जिलप्रशासन और आधिकारी खामौश है करमचारियों ने रोज प्रकट करते हुए कहा कि वे फिशले दो दशकों से उद्योग में अपनी सेवाइंते रहे थे लेकिन जब उनके यूनियन के पतदिकारियों को बगैर बज़ा उद्योग से निकाला गया तो सभी करमचारियों ने उनका बिरोध करना चाहा तो सो करमचारियों को बिनर नोटिस के उद्योग से निकाल दिया गया जिसके कारण करीबन सो करमचारी एक ही दिन में सडक पर आगे अब उन्हें घर चलाना भी मुश्किल हो रहा है बिद्वा महिला करमचारी ने बताए कि उन्हें कमपनी से बाहर निकाल दिया गया है जिसकी आरप लगाय कि श्रम अधिकारी करमचारियों के हितों को अंदेखा कर रहा है और उन्हें संदे है कि बे उद्योग प्रबंदन के साथ मिल चुके हैं। उन्होंने कहा कि 1700 करमचारियों को बिना नोटिस के निकाला गया है जिस पर जेला प्रशासन और श्रम अधिकारी खामोश हैं। उन्होंने बताय कि बेमुक्य मंत्री हिमाचल को भी इस बारे में शिकायत दे चुके हैं लेकिन अभी तक वहां से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। लेडी जूम है और मेरे छोट-छोटे बच्चे और मेरे को इतनी प्रॉब्लम हो रही है खाने तक के लाले पड़े हुए हमारे को पर हमारा ना कोई लेबर डिपाट्मेंट हमारी सुनवाई कर रहा है तो अब इसलिए उसी की निशकर्ष के लिए हम यहां आये थे तो उस इतनी पुरी हालत है वहां से लगबक सो हमारे करमचारी साथी श्रमिक साथी नोकरी से बाहर कर दिये गए हैं और यह बात उन दिनों के पिछले मेंने हम जलाइ में 11 तारिक को यहां से समझा साथी हमारे साथी यूनियन के परधान मा सचीव कर दिया और उसके बारे में अभी तब कोई चार्चिट ने दिये गई है जब वर्करूम हमारे स्वार्ट रिक्के से आप इनको निकाला गया तो आप इनको अंदर लेजे वह नोकरी पर लें तो उन्होंने एक दम से अजानक से सो आद्मियों के लिए लोकाउट कर दिया और बार गेट के बार तारल गा दिया और इस समय लगबख सो आदमी हमारे गेट के बार हैं और कोई सुनने वाला नहीं है यहां पर इतने सुस्त्रिक सुनवाई की गई हो रही है कि जो मामले यहां से एक हपता या दस दिन के अंदर खतम हो जाने चाहिए थे या अगली कारव अधिगारी चाहिए तो आज भी यहां पर फेर रोक के रखे हुएं जो अधिगारी ने उन्होंने हमसे भी बात चीतनी की तो इसलिए हमारे मजबूरों के नारवाजी करनी पड़ी यहां पर और यह आंदोलन की रूप रखा से बीचलाया हुआ है और हम इसके लिए कानू प्रशाशन की तरफ से हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है। प्रशाशन की तरफ से हमारी बात को लेके तो ये थाजनी बरका कारेकरम कल फिर हाजिर होंगे नेकत वीदियों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे हैं एस टूडे के साथ नमशकार